रविंद्र रैना जी जो भी कहते हैं वो एक नंबर के झूठे आदमी हैं, झूठ बोलते हैं, हर बार बोलते हैं। जब भी वो देखेंगे भाई तो हाँ जी आप तो, तो बड़ा मेरा चौधरी आ गया, आ जाए। तो देखा नहीं था परसों किससे लड्डू खिला रहे थे उनको। ऐसे तो कोई मतलब किसी जानवर के साथ भी तरीका इख्तियार नहीं करता जैसे वो Tribals के साथ कर रहे थे वहाँ पर। तू भी खा ले, खा ले, खा ले, तू भी खा ले, कोई तरीका होता है हर चीज़ का। तो वो तो एक जोकर की तरह वो करते हैं, उनका क्या कहना है हमने कि भाई क्या है क्या नहीं है। और झूठ बोलते हैं, हर बार झूठ बोलते हैं। तो मैं पूछना चाहूँगा आपके साथ से, अगर आप झूठ नहीं बोलते हैं तो बताइए वो कौन से क्वार्टर हैं जो आपने बना के दिए हैं। जो ट्राइबल कम्युनिटी है इनको माल मवेशी भी लेके जाना होता है, एक तरफ से आपने ट्रैफिक रोक दी, एक तरफ से माल मवेशी आ रहा है, तो और कंजेशन बढ़ जाएगा उससे। तो इस कंजेशन को ख़त्म करने के लिए, क्योंकि वहाँ पर आप कहीं आर्मी की पोस्ट लगाएंगे या किसी दूसरी लगाएंगे पोस्ट, तो इसमें ये ज़ाहिर सी बात होना ही होना है और इतने सालों से होता हुआ आ रहा है। कहा था जी हम फॉरेस्ट राइट एक्ट देने जा रहे हैं, फॉरेस्ट राइट एक्ट इंप्लीमेंट कितना हुआ है उसके बाद देखा जाए तो इनका फ्रॉड जो जितना भी झूठ है इनका वो पकड़ा जाएगा कि भी उसकी इंप्लीमेंटेशन क्या है। मेरे Tribals को लेके आज तक जो इन्होंने किया है ना, वही चीज़ें दोबारा से दोबारा सिर्फ दिखाते हैं, पेपरों में दिखाते हैं, न्यूज़ में आता है, न्यूज़ पोर्टल्स पे आता है। रविंद्र रैना जी बहुत उछल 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 के बताते हैं हमने ये किया, लेकिन बेसिकली कुछ किया नहीं है इस कम्युनिटी के लिए, ना ही कोई इनकी करने की नीयत है। एलजी मनोज सिन्हा जी, आप यूपी के रहने वाले हैं, आपको इन Tribals के दर्द का एहसास नहीं है, हम जानते हैं इस बात को। आपको पता नहीं है कौन आदमी कहाँ घर से माल मवेशी को पैदल लेके जब चलता है और इतने सौ किलोमीटर का सफ़र तय करता है तो उसकी क्या क्या परेशानी, क्या क्या मुश्किलें आती हैं, आप नहीं समझ पाओगे।
एक तरफ भाजपा सरकार गुज्जर बकरवाल कम्युनिटी को हर तरह की सहूलियात फराहम करवाने के लिए बड़े-बड़े दावे कर रही है, लेकिन दूसरी जानिब आज भी गुज्जर बकरवाल कम्युनिटी के लोगों का इस्तेसाल किया जा रहा है। आप मुगल रोड की बात कर लें, गुज़श्ता दिनों आपने तस्वीरें देखी होंगी कि किस तरह से वहाँ पर गुज्जर बकरवाल तबका के लोग रो रहे थे, बिलख रहे थे, क्योंकि इस वक्त उनकी हिजरत का वक्त है। इस वक्त वो मैदानी इलाकों से बालाई इलाकों की ओर जाते हैं। और वहीं आपने देखा कि किश्तवाड़ में आज सुबह सुबह चार लोगों की जानें गई, और वो जानें सिर्फ इसलिए गई क्योंकि वो भी कठुआ से दक्षिण की ओर जा रहे थे। रास्ते में जब बारिशें तेज़ हुई तो बारिशों के कारण उन्हें रुकना पड़ा। एक दरख्त उन पर गिरने के कारण चार लोगों की मौत हुई। और वहीं भाजपा के चीफ रविंदर रैना जी हमेशा ये कहते हैं कि हम गुज्जर बकरवाल कम्युनिटी को पक्के घर बना के देंगे, और जब भी गुज्जर बकरवाल तबका का कोई शख्स उनके पास जाता है तो उससे काफ़ी ज़्यादा प्यार करते हैं और ये कहा जाता है कि आप हमारे अपने लोग हैं। लेकिन अगर अपने लोग हैं तो फिर इन लोगों के साथ इस तरह का ये रवैया क्यों बरता जा रहा है? इन्हें आज तक कोई सहूलियात फराहम क्यों नहीं की गई? बहरहाल अभी हमारे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद हैं सफ़ीर अहमद चौधरी साहब, इनसे बातचीत करेंगे। सफ़ीर साहब, सबसे पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए।
बहुत बहुत शुक्रिया आपका भी।
जानना चाहूँगा जिस तरह से गुज्जर बकरवाल तबका के लोग इस वक्त हिजरत कर रहे हैं, मैदानी इलाकों से बालाई इलाकों की ओर जा रहे हैं, पहाड़ी इलाकों की ओर जा रहे हैं, और आपने देखा होगा कि रास्ते में इन्हें कितनी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। एक तरफ सरकार बड़े बड़े दावे कर रही है, दूसरी जानिब इन लोगों के साथ आज भी वही पुराना रवैया अख्तियार किया जा रहा है। क्या कहना चाहेंगे?
हाँ देखिए, सबसे पहले तो मैं बताना चाहूँगा आपको कि भी जो हमारी ये गुज्जर बकरवाल कम्युनिटी है, इस सेगमेंट को आज तक गवर्नमेंट ने सिर्फ पेपरों में जो भी सहूलियात दी हैं वो पेपरों में दी हैं, पेपरों के बाहर कुछ आया नहीं था। थोड़ा बहुत काम अब जाके जो हुआ था वो इस वजह से हुआ था कि हमारा ट्राइबल का सेक्रेटरी जो था वो ट्राइबल कम्युनिटी से ही था, तो काफ़ी चीज़ें जो बेहतर भी हुई उसमें। लेकिन अभी जो न्यूज़ के द्वारा हम सुन रहे हैं कि भाई किश्तवाड़ के अंदर इस, इस तरीके से चार लोगों की आज दोबारा से मौत हो गई है, और ये एक्सीडेंटल मौतें जो हैं जंगलों में, क्योंकि ये कम्युनिटी ज़्यादातर जंगलों में रहती है, तो जंगलों में ये एक्सीडेंटल कुछ ना कुछ होता रहता है। तो जैसे पीछे गवर्नमेंट ने कहा था जी हम इनके लिए पक्के शेड बना रहे हैं, पक्के रास्ते बना रहे हैं, वो चीज़ें कर रहे हैं, तो ये सारी की सारी जो भाजपा की चीज़ें हैं ना, ये मतलब ये सिर्फ बोलते हैं, करते कुछ नहीं है। अगर कुछ किया होता तो आज ये इतनी कीमती जानें जो हैं वो बच सकती थी। दूसरा अगर मुगल रोड की बात करें हम, तो मुगल रोड पर आपने दो दिन पहले देखा होगा वहाँ पर ट्राइबल कम्युनिटी के कुछ लोग थे, कुछ बुजुर्ग थे जो बेचारे बेहोश हो गए, हालत ख़राब रही उनकी। तो इसका गिला तो मैं यासीन साहब से भी करूँगा, हमारे डिप्टी कमिश्नर पुंछ हैं इस टाइम पे, अगर वो सुन रहे हैं हमें तो हमें बहुत सारी उम्मीदें हैं उनसे, क्योंकि मुगल रोड नहीं खुली हुई थी तो उन्होंने जाते ही यहाँ ज्वाइन करते ही वहाँ का दौरा किया, हमें बहुत अच्छा लगा। तो मुगल रोड को स्पेसिफिकली लेके एक चीज़ बताना चाहेंगे कि वहाँ पर जो पोशाना में पोस्ट लगा रखी है आर्मी की, इस पोस्ट को पुलिस के हैंड ओवर करना चाहिए, आर्मी से इसको हटाना चाहिए। हम ये नहीं कहते कि भाई आप इस तरीके से कोई करें जिसमें हमारी सिक्योरिटी कंप्रोमाइज़ हो जाए, लेकिन सिक्योरिटी का मतलब ये नहीं है कि वहाँ पर हमारी माँ बहनें बेटियों को गाड़ियों से उतारा जाए और दो दो किलोमीटर पैदल चलाया जाए, ऐसी सिक्योरिटी भी हमें नहीं चाहिए। तो यासीन साहब से मैं रिक्वेस्ट करना चाहूँगा और एलजी मनोज सिन्हा जी से भी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि उस पोस्ट को वहाँ से हटा के सिविल Administration के हाथ में दिया जाए, वहाँ पर पुलिस रहे, हमें कोई परेशानी नहीं है। एक पोस्ट है, आप चार पोस्टें लगा दीजिए, लेकिन ये कोई तरीका नहीं है कि आप गाड़ियों से उनको उतारेंगे, फिर सामान उनका वो उतारेंगे, फिर चढ़ाएंगे बार बार, और वो वहाँ पर बहुत इसके कारण कंजेशन होने के कारण क्या हो रहा है, वहाँ पर जाम भी लग रहा है, क्योंकि एक एक दो दो घंटे जब एक एक गाड़ी को आप लगाओगे चेकिंग में तो इतनी ट्रैफिक है उस रोड पर, तो वहाँ पर कंजेशन होना ज़रूरी है, लाजमी है। अब जब कंजेशन हो जाएगा वहाँ पर, जब वो रास्ता जब के सुरनकोट से शुरू करके अगर हम कश्मीर तक का देखें तो कोई वो लगभग 80 किलोमीटर का बनता है, वो 80 किलोमीटर एक सवा घंटे में हो जाना चाहिए, जबकि उसमें पूरा दिन और पूरी रात चली जाती है। जो भी बंदा वहाँ से ट्रैवल करता है, एक दिन चलेगा तो अगले दिन शाम तक जाके श्रीनगर पहुँचता है। तो सिर्फ वो इस कारण से है कि वहाँ पर रोक के जब चेकिंग शुरू की जाती है तो फिर दोनों तरफ से ट्रैफिक होती है, जब दोनों तरफ से ट्रैफिक होती है तो वहाँ पर कंजेशन बढ़ता है, कंजेशन बढ़ जाएगा जब तो जाम लगता है, बस जाम में फिर लोग फंसे रहते हैं, बैठे रहते हैं, इंतज़ार करते रहते हैं। और एक तरीके से अगर हम सोचें, वैसे तो रजौरी पुंछ के सारे लोग ही मतलब इस चीज़ से गुजरते हैं और बहुत बार ये तकलीफ़ें हुई हैं वहाँ पर, बहुत बार लोगों को आपने देखा होगा परेशान होते हुए वहाँ पर। लेकिन साथ साथ में जो हमारी ट्राइबल कम्युनिटी है, इनको माल मवेशी भी लेके जाना होता है। एक तरफ से आपने ट्रैफिक रोक दी, एक तरफ से माल मवेशी आ रहा है, तो और कंजेशन बढ़ जाएगा उससे। तो इस कंजेशन को ख़त्म करने के लिए, क्योंकि वहाँ पर आप कहीं आर्मी की पोस्ट लगाएंगे या किसी दूसरी लगाएंगे पोस्ट, तो इसमें ये ज़ाहिर सी बात है होना ही होना है और इतने सालों से होता हुआ आ रहा है। हाँ, अगर वहाँ पर पुलिस Administration हो, वहाँ पर पुलिस वाले ऐसे भी हैं कि वह, वहाँ पर लोकल पुलिस थाने से अगर सुरनकोट से पुंछ से भेजे जाएंगे तो वो लोगों को पर्सनली भी जानते हैं। तो
अगर Administration, अगर Administration चाहती तो इन लोगों के लिए गाड़ियों का भी इंतज़ाम कर सकती थी, ताकि ना ही ट्रैफिक कंजेशन हो और ना ही उन Tribals को कोई परेशानी हो।
हाँ, बिल्कुल किया जा सकता था, लेकिन नहीं किया जा रहा है। पेपरों में किया जा रहा है, पेपरों में हम सुनते हैं जी इतनी गाड़ियाँ अलाट कर दी, इतना वो कुछ कर दिया, लेकिन होता नहीं है, ग्राउंड रियलिटी इसकी कुछ और है।
क्योंकि जब वो उसको पेपर कंप्लीट करने के लिए बोला जाता है कि भाई ये ये करके लाओ, तो वो इतनी सारी चीज़ें मांगी जाती हैं जो ट्राइबल कम्युनिटी के पास होती नहीं है। तो फिर वो रहते हैं बेचारे, फिर वो पैदल चलने पर मजबूर होते हैं, फिर वो प्राइवेट गाड़ियाँ लेके चलने पर मजबूर होते हैं। तो ये चीज़ें जो है मुगल रोड से ख़त्म की जाएँ। हम आपकी वसातत से यहाँ से यासीन साहब से पुंछ, डिप्टी कमिश्नर पुंछ हैं हमारे इस टाइम पे, वो हमारी कम्युनिटी से हैं। तो हम चाहते हैं कि वो इस चीज़ पे कॉग्निजेंस लें और ख़ुद जाके एक बार देखें और ये पोस्ट जो है सिविल Administration के पास दे दी जाए और यहाँ से जो है जितने भी राह गुजरे हैं उनको थोड़ी सी आसानी हो जाए। और ख़ासकर ट्राइबल कम्युनिटी के लिए अगर कुछ कर सकते हैं तो यासीन साहब यही मौका होता है। जब आदमी चेयर पर होता है तो कुछ किया जा सकता है, जब चेयर से उतर जाता है तो फिर सवाए गिले शिकवे करने के कुछ नहीं कर सकता आदमी। आज आप चेयर पे हैं, अल्लाह ताला आपको सलामत रखे। हम आपसे रिक्वेस्ट करना चाहेंगे कि आप कम्युनिटी के लिए कुछ ना कुछ करके जाएँ, कम्युनिटी के लिए क्या बल्कि रजौरी पुंछ के लोगों के लिए कुछ करके जाएँ, क्योंकि ये एक हॉटलाइन है हमारी जो रजौरी पुंछ के लोगों की जो मुगल रोड है, ये हॉटलाइन है हमारी। इससे बहुत सारे लोग मुफीद होते हैं, तो इसका फ़ायदा जो पूरा मिलना चाहिए, ना कि परेशानी मिलनी चाहिए कि भाई बंदा कोई निकले वहाँ से और वो परेशान हो जाए।
सफीर जी, बीजेपी चीफ Ravinder Raina को आपने अक्सर व बेशतर देखा होगा, जब भी कोई गुज्जर बकरवाल तबके का शख्स उनके पास जाए तो वो कहते हैं कि आप हमारे अपने लोग हैं, आपके लिए हम पक्के मकान बनाएंगे।
रविंद्र
लेकिन अगर इनके लिए पक्के मकान बनाने हैं तो वो कब बनेंगे?
रविंदर रैना जी
आप
Ravinder Raina जी जो भी कहते हैं वो एक नंबर के झूठे आदमी हैं, झूठ बोलते हैं, हर बार बोलते हैं। जब भी वो देखेंगे भाई तो हाँ जी आप तो, तो बड़ा मेरा चौधरी आ गया, आ जाए, तो देखा नहीं था परसों किससे लड्डू खिला रहे थे उनको। ऐसे तो कोई मतलब किसी जानवर के साथ भी तरीका इख्तियार नहीं करता जैसे वो Tribals के साथ कर रहे थे वहाँ पर। तू भी खा ले, खा ले, खा ले, तू भी खा ले, कोई तरीका होता है हर चीज़ का। तो वो तो एक जोकर की तरह वो करते हैं, उनका क्या कहना है हमने कि भाई क्या है क्या नहीं है, और झूठ बोलते हैं, हर बार झूठ बोलते हैं। तो मैं पूछना चाहूँगा आपके साथ से, अगर आप झूठ नहीं बोलते हैं तो बताइए वो कौन से क्वार्टर हैं जो आपने बना के दिए हैं, क्या बना के दिया, कुछ करके दिया नहीं आज तक, और सिर्फ इस कम्युनिटी को यूज़ किया है आज तक। देख रहे होंगे आप जब कश्मीर के अंदर रविंद्र रैना जी का टूर होता है तो देखे, देखते हैं आप Tribals के लोग कैसे उनके आगे पीछे उमड़ते हैं, और मतलब ये सिर्फ उनको बेवकूफ़ बना के जी हम Tribals के लिए ये कर रहे हैं, हम Tribals के लिए वो कर रहे हैं, कुछ आज तक किया नहीं है। और खासकर बीजेपी,
वो तो कहते हैं मैं तुम्हारे हर मसले हल कर दूंगा।
खासकर बीजेपी के लिए कहें अगर जैसे इन्होंने कहा था जी हम फॉरेस्ट राइट एक्ट देने जा रहे हैं, फॉरेस्ट राइट एक्ट इंप्लीमेंट कितना हुआ है उसके बाद देखा जाए तो इनका फ्रॉड जो जितना भी झूठ है इनका वो पकड़ा जाएगा कि भी उसकी इंप्लीमेंटेशन क्या है। मेरे को नहीं लगता कि पूरी स्टेट के अंदर हमारे कोई चार केस भी निकले हों फॉरेस्ट राइट एक्ट के जिनको कोई राइट मिला हो किसी ज़मीन पर, चार केस भी ऐसे नहीं निकलेंगे। क्यों नहीं आप ये फिगर बता रहे, गवर्नमेंट क्यों नहीं फिगर बता रहे कि इतने सारे जो केसेज हैं हमने फॉरेस्ट राइट एक्ट के जो है डिस्पोज ऑफ किए हैं और इतने लोगों को ज़मीनें दी हैं, क्यों नहीं बताया आज तक? इसलिए नहीं बताया क्योंकि इनके पास एक भी नहीं है। ग्राउंड रियलिटी ये है कि जो इन्होंने उसके लिए चीज़ें तैयार की थी कि यही है आप डॉक्यूमेंट्स पूरे करने, तो वो Tribals के पास तो कभी हो ही नहीं सकते। जो चीज़ें मांग रहे हैं कि फलाना लाओ जी आप सिक्सटी फाइव का वो लाओ, फोर्टी सेवन का फलाना लाओ, तो ऐसा मिलता नहीं है कुछ भी। तो कमेटियाँ जो इन्होंने बनाई वो भी इन्होंने अपने लोग जो जितने वो चमचागिरी वाले लोग थे वो लोग डाले उसके अंदर, वो कमेटियाँ में फलाप, वो सारी चीज़ें फलाप। आज तक तो मेरे, मेरे एरिया के अंदर स्पेसिफिकली अगर हम अपनी बात करें, हमारे आ, मतलब Tribals के लगभग सिक्सटी परसेंट लोग जो हमारे कंस्टिट्यूंसी मेंढर के अंदर रहते हैं, वो साठ परसेंट लोगों में से चार लोगों को भी फ़ायदा नहीं हुआ है, वो चार भी ऑन रिकॉर्ड नहीं है कहीं पर। तो इस तरीके से करके एक तरीके का
लेकिन इस वक्त Tribals की माइग्रेशन का वक्त है, इस वक्त इंतज़ामिया को, Administration को उनका साथ देना चाहिए था, क्योंकि काफ़ी परेशानियों का सामना कर रहे हैं वो लोग और ख़ासकर बारिशों के मौसम में उनकी परेशानियाँ और भी बढ़ जाती।
बिल्कुल, देखिए Tribals को लेके आज तक जो इन्होंने किया है ना, वही चीज़ें दोबारा से दोबारा सिर्फ दिखाते हैं, पेपरों में दिखाते हैं, न्यूज़ में आता है, न्यूज़ पोर्टल्स पे आता है। रविंद्र रैना जी बहुत उछल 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 के बताते हैं हमने ये किया, लेकिन बेसिकली कुछ किया नहीं है इस कम्युनिटी के लिए, ना ही कोई इनकी करने की नीयत है। और ख़ासकर भाजपा की, भाजपा तो किसी को भी, भाजपा ने पहले तो हिंदुओं को बेवकूफ़ बनाया, पूरे जब हिंदुस्तान के हिंदुओं को बेवकूफ़ बनाया जी हम हिंदुस्तान के हिंदुओं को प्रोटेक्शन देंगे। यार जो कम्युनिटी 80% से ज़्यादा हिंदुस्तान के अंदर है उसको आपने बता दिया खतरे के अंदर है और हम इनको जी सिक्योर करेंगे, इसलिए हमारे को जो वोट दे दो आ जाए सेंटर में। एक बार नहीं दो बार आ चुके, उनके साथ धोखा किया। कौन सी बातें उनकी जो थी वो बेसिक्स जो थे, कौन सी बातें जो है वो बीजेपी ने इंप्लीमेंट की है या मनाई हैं, बात ही नहीं कोई भी। ये तो सिर्फ एक तरीके से वो करते रहे हैं कि भाई हिंदू मुसलमान करके अपनी रोटी सेकते रहे, आगे भी सेकते रहेंगे। वही हालत हमारे जम्मू कश्मीर के बीजेपी का यूनिट का है। बीजेपी का यूनिट यहाँ पर जो भी जाएगा आपके उनके पास चले जाएंगे एसटी कम्युनिटी के लोग, तो ये कहेंगे हम एसटी कम्युनिटी के लोग, देखिए आपके लिए क्या क्या कर दिया। पहाड़ी कम्युनिटी वाला कोई चला जाएगा हमारा भाई तो उसको बोलेंगे आपके लिए क्या क्या किया, किसके लिए क्या किया है वो तो हमारे सामने है। ये झूठे लोग हैं, सिर्फ झूठ करते हैं और झूठ पे ही इनकी जो सियासत चलती है उसी पर चला रहे हैं।
आखिर में Tribals की माइग्रेशन को लेकर एलजी Administration से क्या कुछ अपील करना चाहते?
देखिए, हम गुहार लगा सकते हैं, हम पावर में नहीं है इस टाइम पे, हम गुहार लगा सकते हैं और गुहार लगा रहे हैं कि एलजी मनोज सिन्हा जी, आप यूपी के रहने वाले हैं, आपको इन Tribals के दर्द का एहसास नहीं है। हम जानते हैं इस बात को, आपको पता नहीं है कौन आदमी कहाँ घर से माल मवेशी को पैदल लेके जब चलता है और इतने 100 किलोमीटर का सफ़र तय करता है तो उसकी क्या क्या परेशानी, क्या क्या मुश्किलें आती हैं, आप नहीं समझ पाओगे। लेकिन फिर भी आपसे हम रिक्वेस्ट करना चाहेंगे कि भाई इस टाइम पे माइग्रेशन का टाइम ध्यान दिया जाए और ख़ासकर मुगल रोड पर ध्यान दिया जाए। मुगल रोड के अंदर जो चौकियाँ लगा के आपने जो परेशान करना शुरू किया हुआ लोगों को, ये ना किया जाए, उसको सिविल Administration के हाथ में दिया जाए। वहाँ की जो पोशाना की चौकी है उसको पुलिस के हवाले किया जाए। वहाँ पर पुलिस का आप एस एच ओ बैठा दीजिए, एस डी एम बैठा दिए, एस डी पी ओ बैठा दिए, किसी को बैठा दिया, हमें कोई ऑब्जेक्शन नहीं है। हम सिक्योरिटी कंप्रोमाइज़ करने के लिए नहीं कह रहे हैं, लेकिन सिक्योरिटी के नाम पर हमारी बहन बेटियों को वहाँ पर गाड़ियों से उतार के और दस दस बीस बीस किलोमीटर पैदल चला के अगर आप ये साबित करना चाहते हैं कि हम आपकी सिक्योरिटी कर रहे हैं तो ऐसी सिक्योरिटी भी हमें नहीं चाहिए। तो रिक्वेस्ट रहेगी आपसे कि इस रास्ते को जो है स्मूथ रनिंग किया जाए, वो चले, ताकि क्योंकि हमारे वहाँ पर माल मवेशी भी चल रहे हैं इस टाइम पे और लोग दोनों तरफ से इस टाइम पे ट्रैफिक भी जो है चल रही है, तो उसको ट्रैफिक को कंटिन्यू चलाने के लिए जो ये पोशाना वाली चौकी है इसने बहुत हद मतलब करके रखी है वहाँ पर। और कई सालों से बहुत सारी कंप्लेंट्स आती हैं, रोज़ाना फ़ोन आते हैं कि भाई इस चौकी का कुछ किया जाए, यहाँ पर पुलिस लगाई जाए, ताकि पुलिस हो तो पुलिस Administration जो है वो लोगों के दर्दों को समझती भी है, कुछ किसी हद तक वो करती भी है, वो सिक्योरिटी प्रोवाइड करेंगे, वो सारी की सारी उनको चीज़ दे देनी चाहिए। कोई यूपी बिहार से बंदा आके बैठ के यहाँ पर तो हमारी I card हमारे चेक करेगा यहाँ के लोगों के लिए, तो ये भी हमारे लिए मतलब एक दर्द से कम नहीं है। कभी कोई कहीं बाहर से आके तो हमारे को पूछेगा जी तो ये कहाँ का रहने वाला हो, कहाँ का नहीं। सिविल Administration को दे दीजिए, वहाँ पर हमारे पुलिस के जवान जो रहेंगे वो लोकल भी हैं, वो जानते भी हैं सब लोगों को। कई लोगों को तो आधे से ज़्यादा लोगों को तो उनको कार्ड देखने की जरूरत नहीं है, वो पर्सनली नोन में है लोग उनके। तो हमारा ट्रैफिक का कंजेशन कम हो जाएगा, हमारी चीज़ें कम हो जाएंगी और बेहतर हो जाएगा वो।
बहुत बहुत शुक्रिया। Safeer Ahmad Choudhary साहब थे हमारे साथ, जिन्होंने Tribals के इश्यूज़ को लेकर हमारे साथ खुसूसी बातचीत की और उम्मीद करते हैं कि एलजी इंतज़ामिया इन इश्यूज़ पर खुसूसी तवज्जो देगी और Tribals जो इस वक्त माइग्रेशन कर रहे हैं इन्हें किसी तरह की परेशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा। आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा।